इस सीद कालिन सत्र है इसमें अनपूरक बजट के साथ ही विधाई कारिय जो लंबित हैं वहाँ भी पूरे होंगे उत्तरप्रदेश बिधान मंडल ने अपनी कारवाई को सुसार रूप से संचालित करने गर्मामुपूर्ण तरीके से संसदिय लोक्तांत्रिक परणाली को पूस्ट करते वे बहुत महत्वपूर्ण मुद्दों पर पिछले साड़े च्छे वर्स से चर्चा पर चर्चा को आगे बढ़ाने में एक नई सफलता प्राप्त की है इसलिए साड़े च्छे वर्स के अंदर उत्तरप्रदेश विधान मंडल में कारवाई जिस गर्मामुपूर्ण तरीके से लोक्तंत्र की सची भावनाओं का प्रतिनेधित्व करते वे संबाद परिसंबाद को पुष्ट करते वे आगे बढ़ी है वहाँ लोगों के लिए कोतुहल और आजसरे कब इसे भी बना हुआ है क्योंकि यही सदन था जहां पर एक बार मारपीट की घटना भी घटी थुई थी लेकिन आज यहाँ पर चर्चा पर चर्चा जन समस्याओं से जुड़ेवे मुद्दों को रखना उनके निस्तारण की विवस्ता करना यह सभी चीजों को लेकर के बहुत अच्छे तरीके से यहाँ पर इस समय एक आरवाई चल लिया और मेरी अपील होगी सभी मान्य सदस्यों से खास तोर पर विपक्सी दलों के सदस्यों से कि जिस गर्मा पूर्ण तरीके से उत्तरप्रदेश विधान मिंडल देश के अंदर वर्तमान में चर्चा में है उस गर्मा को बनाई रखने की जिम्मेदारी क्यों सप्ता पक्सकी नहीं विपक्सकी भी है हम उस गर्मा को बनाई रखने में अपना योगदान देए और कोई भी मुद्दे हैं जनहित से जुड़े है जबलमेंट से जुड़े है लोग कल्याण से जुड़े है उत्तरप्रदेश से जुड़े है उन सभी मुद्दों पर सरकार चर्चा परिचर्चा को तैयार है विपक्स के दौरा उठाए जाने वाले हर प्रस्ण का जवाब देने को सरकार तयार है पुरी तयारी के साथ वहाँ पर सभी लोग मौजूद रहेंगे मैं इस उसर पर विश्वास करूँगा कि हमारे विपक्सी दलों के माननी सदस्य भी सदन की गर्मा को बनाए रखने में अपना योगदान देंगे और सदन की कारवाई को सचार रूप से संचालित करने, जन हिस से जुड़ें मुद्दों को सदन में रखने और इस कारिक्रम को शितकालन सत्र को अच्छे धंग से आगे बढ़ाने में अपना योगदान देंगे मैं सभी मानने सदस्यों को जो आज इस सितकालिन सत्र का भाग बनने जा रहे हैं उन सभी को मैं पर दैसे स्वागत करता हूँ अमिनंदन करता हूँ